हेलो डियर स्टूडेंट्स तो स्टूडेंट्स आज जो है हम exercise 1.4 of class 11th of maths NCERT का जो है क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है? और इससे पहले इसकी जो प्रीवियस एक्सरसाइजेस थी, उनके बेसिक्स के सारे वीडियोस और जो है उनके एक्सरसाइजेस के सॉल्यूशन के वीडियोस सारे अपलोड हो चुके हैं। तो आपकी अगर बेसिक्स कमज़ोर हैं या फिर आपने प्री प्रीवियस एक्सरसाइज में अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप वीडियोस देख सकते हैं। तो फिलहाल आज हम क्या करते हैं, अपना क्वेश्चन सॉल्व करते हैं एक्सरसाइज 1.4 का, ठीक है? तो <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर वन में गिवन है स्टूडेंट्स कि find out the union of each of the following pair of sets. मतलब हमें आ, सभी सम, क्या करना है, जितने भी sets गिवन हैं इनका हमें हमें यूनियन निकालना है, यानी कि समुच्चय का समुच्चय युग्म का सम्मिलन निकालना है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या है, मैंने बताया था कि जैसे अगर मान लो एक्स और कोई, मतलब अगर दो सेट है हमारे पास ए और बी, और अगर आपको उसका क्या निकालना है, यूनियन निकालना है, तो क्या होता था, यूनियन का मतलब ये होता है कि एलिमेंट्स ऑफ, अगर मेरे पास दो सेट हैं ए और बी, मैंने डेफिनेशन में बताई थी बेसिक्स में कि अगर मेरे पास दो सेट हैं और अगर मुझे इनका यूनियन चाहिए तो क्या होता था कि जो यूनियन होगा उसमें all the elements of set A and all the elements of set B होने चाहिए, in which common elements being taken only once. ये मैंने डेफिनेशन बताई थी कि मतलब इसमें कॉमन एलिमेंट्स आपके एक बार केवल आएंगे और बाकी सारे दोनों के एलिमेंट्स इसमें होने चाहिए इस सेट में। तो इसी तरह से अगर मैं देखूं कि एक्स यूनियन मुझे वाई निकालना है तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, एक्स के भी सारे एलिमेंट्स और वाई के भी सारे एलिमेंट्स होने चाहिए यूनियन में। तो यहाँ पे क्या है, वन थ्री फाइव। अब देखो यहाँ पे वाई में क्या है कि वाई में वन भी है और क्या है, ठीक है, थ्री भी है, लेकिन टू नहीं है। मतलब यहाँ पे देखो यूनियन में तो मैंने वन और थ्री लिख दिया है पहले से ही, तो मैं दोबारा थोड़ी नहीं लिखूंगा उसको। यहाँ पे फिर क्या आएगा आपका, एक टू आ सकता है, यानी कि ये यूनियन हो जाएगा। समझ में आया स्टूडेंट्स? अब जैसे मुझे निकालना है, किसका यूनियन निकालना है, तो ए यूनियन बी निकालना है। तो all the elements of set A and set B, ठीक है, in which common elements being taken only once, यानी कि इसमें कॉमन एलिमेंट्स को हम केवल एक बार लिखेंगे और बाकी सारे एलिमेंट्स आएंगे, ए के भी होने चाहिए और बी के भी होने चाहिए। तो अभी चेक करते हैं, देखते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा ए आई ओ ए ई बी है ना, ई लिख दिया बाद में, चलो कोई दिक्कत नहीं है, ए ई आई ओ यू, ठीक है। और फिर अभी देखो ए सेट ए के सारे एलिमेंट्स इसमें हो गए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ मैं चेक करता हूँ कि यहाँ पे यूनियन में ए और बी दोनों के सेट के सारे एलिमेंट्स होने चाहिए। तो ए के क्या एलिमेंट्स हैं क्या यहाँ पे, ए देखो हम आप यहाँ पहले से ही एग्जिस्ट कर रहा है, तो ए को तो नहीं लिखेंगे हम। सी जो है नहीं एग्जिस्ट कर रहा और बी भी नहीं कर रहा, तो हमको बी और सी को लिख देंगे। अब ये जो होगा हमारा ए यूनियन बी हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह से। अभी यहाँ पे तो पहले तो हमें सेट को ही डिफाइन करना होगा सेट क्या है। तो ए सेट में हमारे पास x is a natural number and multiple of three, तो एक्स क्या है, नेचुरल नंबर है और मल्टीपल ऑफ थ्री है।
तो मल्टीपल ऑफ़ थ्री है तो यहाँ पे क्या आएगा? थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व इसी तरह से आएगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स? और सेट बी में क्या आएगा हमारा? सेट बी में। सेट बी में बोल रहे हैं x is a natural number less than six तो natural number less than six इसका मतलब क्या आएगा? One two three four five बस यही आएँगे। तो यानी कि अगर मैं इनका यूनियन निकालता हूँ ए यूनियन बी ठीक है? तो अगर मैं यूनियन निकालूँगा तो क्या आएगा यहाँ पे? देखो, पहले तो one two three four five मतलब दोनों के एलिमेंट्स होने चाहिए। तो यहाँ तक तो मुझे सारे बी के एलिमेंट्स थे तो मुझे हमें लिखने पड़े, ठीक है? अब इधर देख रहा हूँ मैं तो मुझे यहाँ पे ए के भी सारे एलिमेंट्स को लिखना है तो कैसे लिखूँगा? यहाँ पे थ्री और फोर पहले से एडजस्ट कर रहा है, यानी कि नाइन आ जाएगा देन ट्वेल्व आ जाएगा देन यहाँ पे क्या आएगा? ये थ्री डॉट हो जाएँगे। यहाँ पे स्टूडेंट्स अंडरस्टूड है कि अब जो आएगा वो थ्री के केवल क्या होंगे? मल्टीपल्स ही होंगे, क्योंकि यहाँ पे अब इस सेट में क्या है? टोटल जितने भी आएँगे वो थ्री के मल्टीपल्स होंगे। तो यहाँ पे ये बात अंडरस्टूड है कि यहाँ पे क्या आएँगे? थ्री के मल्टीपल्स ही केवल आएँगे, ठीक है? आगे बात करते हैं। अब फोर्थ क्वेश्चन में गिवन है, फ़र्स्ट का ही फोर्थ है ये। गिवन है इसमें कि x is a natural number, ठीक है, and x is greater than one and less than और इक्वल टू सिक्स, यानी कि अगर सेट ए में मैं देखूँ तो हमारे पास क्या बनेगा? X क्या है? ग्रेटर देन वन है और लेस देन और इक्वल टू सिक्स है, यानी कि वन आएगा। यहाँ पे नहीं, वन तो नहीं आएगा, क्योंकि ग्रेटर देन वन बोला ना, इसका मतलब वन नहीं आएगा। तो फिर क्या आएगा? तो फिर हमारा यहाँ पे टू आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, फोर आ जाएगा, फाइव आ जाएगा और सिक्स आ जाएगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स। इक्वल टू अगर लगा होता तो हम वन को इंक्लूड करते हैं, ठीक है। बी सेट में क्या आएँगे? तो x is a natural number where x is greater than six और लेस देन टेन, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा? तो यहाँ पे आपका सेवन, एट और नाइन आएगा, ठीक है ना। अगर यहाँ पे इक्वल का साइन लगा होता तो सिक्स को भी इंक्लूड करते और यहाँ पे भी इक्वल का साइन लगा होता तो टेन को भी इंक्लूड करते, लेकिन नहीं करेंगे क्योंकि एक्स की जो वैल्यू है ये, ठीक है, मतलब बिटवीन है किसके, सिक्स और टेन के। अभी मुझे ए यूनियन बी निकालना है, तो ए यूनियन बी कैसे निकालूँगा? तो दोनों सेट के एलिमेंट्स होने चाहिए यूनियन में, यानी कि क्या आएगा, पहले तो two three four five six, उसके बाद फिर इधर सेवन एट नाइन है तो सेवन एट नाइन हो जाएगा, ठीक है। अब आप चेक कर सकते हो कि यहाँ पे इस यूनियन जो है उसमें सेट ए के भी एलिमेंट्स हैं और सेट बी के भी एलिमेंट हैं, तो यूनियन यही होता है, ठीक है ना। आगे चेक करते हैं ए यूनियन बी। अब मैंने बताया था कि जब कोई एम्प्टी सेट आ जाए तो वही सेट ही क्या हो जाता है, उसका यूनिवर्सल सेट हो जाता है। यानी कि यहाँ पे क्या आएगा भाई, देखो अगर यहाँ देखा जाए तो इस सेट में क्या है, इस सेट में तो जीरो एलिमेंट है ना, जीरो एलिमेंट है, कुछ है ही नहीं है। इसका मतलब क्या आएगा, इन दोनों का यूनियन जो होगा, ठीक है, क्योंकि हम एम्प्टी सेट को हम इस तरह से भी दिखा सकते हैं, या तो फाइव से दिखाते हैं तो फिर इस तरह से दिखाते हैं। तो अगर यूनियन इसका निकालेंगे तो क्या आएगा, ये केवल यही आएगा, ठीक है, all the elements of set A and set B, देखो सारे है ना, सेट ए के भी सारे एलिमेंट्स हैं, सेट बी के भी सारे एलिमेंट्स हैं, ठीक है।
आगे बात करते हैं। आगे बोला गया स्टूडेंट्स कि यहाँ पे क्या है कि let a set A and set B, ठीक है, ए बी सी, बोल रहा है is set, is set A is subset of set B. तो मैंने क्या बताया था, देखो अगर कोई भी अगर सेट को मुझे सबसेट दिखाना है तो सेट ए के सारे एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, बी में होने चाहिए। तो अगर मैं देख रहा हूं तो सेट ए के जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे के सारे क्या हैं, बी में है, है ना। If a set is a subset of any another set then all the elements of set, मतलब that set will be in the another set, मतलब जितने भी एलिमेंट्स हैं सेट ए के वो सारे के सारे सेट बी में होने चाहिए। तो देखो भाई ए बी है, ए बी इसमें भी आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि सेट ए जो होगा वो सबसेट होगा इसका सेट बी का। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि यस, ठीक है, A is a subset of set B, ठीक है। अब यहाँ पे आप रीजन लिखना चाहो तो आप लिख सकते हैं कि because all the elements of set A are in set B that is why A is a subset of set B. तो ये हो गया। अब फिर बोल रहा है कि what is A union B, तो ए यूनियन बी अगर मैं निकालता हूँ इसका, ए यूनियन बी अगर निकालता हूँ तो ए यूनियन बी क्या आएगा स्टूडेंट, देखो तो ए यूनियन बी जो होगा हमारा, ए यूनियन बी में ए बी और सी ही केवल आएगा। और अगर मैं देख रहा हूं तो क्या है, ये बी के इक्वल है। तो बोल सकते हैं अगर ए इज, अगर कोई सेट किसी सेट का सबसेट है तो उसका अगर हम यूनियन निकालते हैं तो जो बड़ा वाला सेट होगा वो हमारा क्या हो जाता है, यूनियन हो जाता है। आप देख भी सकते हो यहाँ पे बी के इक्वल आ रहा है, ठीक है ना, इस तरह से। आगे बात करते हैं। अभी क्या है यहाँ पे कि बोला कि if A and B are two sets such that A is subset of set B then what is A union B, ठीक है। तो लेट लेट कर लेते हैं, यहाँ पे लेट कर लिया हमने कि कोई सेट हमारे पास है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे मैंने ले लिया एक सेट ले लिया वन टू थ्री। अब मुझे दूसरा सेट इस तरह से लेना है कि जो दूसरा सेट होगा, मतलब जो पहला सेट है यानी कि सेट ए जो है वो उसका सबसेट होना चाहिए। तो मैंने ले लिया वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये ले लिया मैंने। अब अगर ऐसा है तो अगर मैं देख रहा हूं कि अगर यहां पे मैं ए क्या है, here A is subset of set B, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, हो जाएगा भाई, हाँ। देन जो ए यूनियन बी होगा वो क्या होगा, तो ए यूनियन बी हमारा क्या हो सकता है, तो ए यूनियन बी अगर मैंने चेक किया तो यहाँ पे क्या आएगा, वन टू थ्री फोर आएगा। और आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है कि जो सेट बी है मतलब उसके एलिमेंट्स और ए यूनियन बी के एलिमेंट्स क्या हैं, सारे के सारे सेम हैं। तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि if A is the subset of set B then A union B will be equal to set B, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यही चीज आपको बात बतानी थी, ठीक है। आप इसको लिख भी सकते हैं, ठीक है। अगर मैं बोल सकता हूं यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप हिंदी में लिखना चाहे तो ये लिख सकते हैं कि जैसे कि अगर क्या है ए उपसमुच्चय है समुच्चय बी का, तो ये ए यूनियन बी जो होगा यानी कि समुच्चयों का सम्मिलन जो होगा या, आ, वो क्या होगा, वो समुच्चय बी के बराबर होगा।
ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए आगे बात करते हैं। अब आगे बोला गया है कि if set A is equal to this, B is equal to this and C is equal to this and D is equal to this, तो फाइंड करना है हमें ए यूनियन बी, यही सब फाइंड करना है। ठीक है, तो आसान है भाई, कर लेते हैं। कैसे करेंगे, ए यूनियन बी फाइंड करना है ना, ए यूनियन बी, तो ए यूनियन बी कैसे निकालोगे, ए और बी के सारे एलिमेंट्स होने चाहिए यूनियन में, तो कैसे करोगे, वन टू थ्री फोर। अब देखो बी में थ्री और फोर आ रहे हैं, तो थ्री और फोर को हम नहीं लिखेंगे, फाइव सिक्स नहीं थे तो फाइव सिक्स को लिख लेंगे। ठीक है ना, ये, ये, ये यूनियन बी, ए यूनियन बी हो गया। अब ए यूनियन सी निकालना है हमें तो कैसे लिखेंगे, ए यूनियन सी, ए और सी, यानी कि देखो वन टू थ्री फोर आएगा पहले, तो वन टू थ्री फोर आ जाएगा, और यहाँ फाइव सिक्स सेवन एट आएगा, फाइव सिक्स सेवन एट आ जाएगा। ठीक है ना, हो गया हमारा, क्योंकि कोई भी एलिमेंट दोनों में कॉमन नहीं था, तो भाई जैसा था वैसा का वैसा ही लिख दिया। अब बी यूनियन सी लिखना है, तो यहाँ पे क्या है, थ्री फोर फाइव सिक्स, और बाकी क्या है इधर, इधर देखो फाइव सिक्स कॉमन आ रहा है, तो बी यूनियन सी लिखते समय हम क्या लिखते, फाइव और सिक्स को नहीं लिखेंगे, केवल सेवन और एट को लिखेंगे, सेवन और एट हो जाएगा। उसी तरह से बी यूनियन डी लिखना है हमें, तो बी यूनियन डी क्या आएगा, अभी बी यूनियन डी, यानी कि बी यूनियन डी क्या है हमारे पास, ठीक है, तो बी में हमारे पास थ्री फोर फाइव सिक्स है, तो पहले थ्री फोर फाइव सिक्स को लिख लेते हैं, थ्री फोर फाइव सिक्स, और फिर डी में क्या है, तो six seven eight nine ten है, तो सेवन एट नाइन टेन पूरे आ जाएंगे क्योंकि कोई भी तो कॉमन नहीं है, नाइन टेन। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह से। अब फिर देखो बोल रहा है कि क्या करो, A union B union C लिखो, तो पहले क्या कर लेते हैं हम, ए यूनियन बी लिख लेते हैं। ठीक है ना, ए यूनियन बी, तो ए यूनियन बी देखो हमने लिखा था, या फिर आप यहाँ से भी लिख भी सकते हो, क्या आ जाएगा, वन टू थ्री फोर यही आएगा, और फिर बी क्या है हमारे पास, थ्री फोर फाइव सिक्स है, तो थ्री फोर कॉमन हो जाएंगे, यानी कि फाइव सिक्स के वो लिखेंगे हम। तो ये हमारा क्या होगा, ए यूनियन बी। अब इसका यूनियन हमें किसके साथ लगाना है, सी के साथ। सी क्या है हमारे पास स्टूडेंट, तो सी हमारे पास है फाइव सिक्स सेवन एट। ठीक है, तो अब अगर हम इन दोनों सेट का यूनियन निकालेंगे तो क्या आएगा आपके पास, तो one two three four five six है, तो one two three four five six इधर आएगा, और फिर फाइव सिक्स देखो कॉमन है इसमें, तो क्या हो जाएगा, सेवन और एट लिखेंगे, सेवन और एट बस हो गया। ठीक है, इस तरह से करेंगे। आगे फिर क्या है, ए यूनियन बी, तो ए यूनियन बी पहले फिर से बना लेते हैं, तो वन टू थ्री फोर और three one two three four, और फिर जो है हम इसमें क्या लिखेंगे, वन टू थ्री फोर, और उसके बाद फिर है बी, बी के एलिमेंट्स क्या हैं, तो थ्री फोर फाइव सिक्स है, यानी कि केवल फाइव सिक्स आएगा। और फिर यूनियन किसके साथ बनाना है हमको, डी के साथ, तो डी में क्या है, सेवन एट नाइन टेन। ठीक है, अब अगर चेक कर रहे हैं यहाँ से, तो one two three four five six यहाँ से तो पूरा आ जाएँगे, one two three four five six पूरे आ जाएँगे, फिर सेवन एट नाइन टेन भी आ जाएँगे, सेवन एट नाइन टेन, मतलब बहुत इजीली आप क्या कर सकते हैं, इनको राइट कर सकते हैं। देख रहे हो आप क्या करना है मुझे किस तरह से, पहले आप इन दोनों का यूनियन बना लीजिए, फिर आप क्या कर लीजिए उसका यूनियन सी के साथ निकाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे क्या कर लो, ए यूनियन बी पहले निकाल लो, फिर उसका यूनियन डी के साथ निकाल लो, या फिर बी यूनियन डी पहले निकाल लो, फिर ए के साथ निकाल दो, मतलब अब आराम से निकाल सकते हैं इसको। फिर यहाँ पे देखो उसी तरह से, इसी तरह से यहाँ भी कर देते हैं। यहाँ पे क्या है भाई, बी यूनियन सी लिखना, तो बी यूनियन सी क्या है हमारे पास, थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है। फिर सी क्या है हमारे पास, तो फाइव सिक्स सेवन एट है, यानी कि फाइव सिक्स तो कॉमन था तो सेवन एट ले लेंगे। फिर इधर क्या आएगा, यूनियन डी, डी क्या है हमारे पास, सेवन एट नाइन टेन। अब क्या आएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखोगे तो क्या आएगा, three four five six seven eight, ये आ जाएँगे पूरे, और फिर इधर हमारे पास नाइन टेन हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो ये हो गया हमारा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो बहुत इजीली मतलब हो जाते हैं, अगर ना हो तो पहले आप इसको खुद से करिए, देन उसके बाद देखा कीजिए, ठीक है ना, बहुत इजीली। अगर मैंने बेसिक्स जो बताया था, इंट्रोडक्शन में जो बताया था, उसके उस वीडियो को देख के तो आप मतलब पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं ऐसे ही, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, ठीक है ना। चलिए अभी क्या बोला गया है कि find the intersection of pair of sets, ठीक है ना, इंटरसेक्शन फाइंड करने, तो कैसे करेंगे, अभी मुझे एक्स इंटरसेक्शन क्या करना है, वाई फाइंड करना है। तो इंटरसेक्शन में क्या होता था, common elements of A and B, मतलब दो सेट से कॉमन एलिमेंट्स को ही केवल क्या करते हैं हम लोग लिखते हैं, ठीक है ना। तो कॉमन एलिमेंट्स को लिखेंगे केवल, तो यहाँ पे क्या कॉमन है, वन और थ्री केवल कॉमन है दोनों में। देखो वन यहाँ भी है, वन यहाँ, थ्री यहाँ भी है, तो यानी कि वन यहाँ है तो वन यहाँ भी है, थ्री यहाँ है तो थ्री यहाँ भी है, इसका मतलब केवल वन और थ्री आएगा, हो गया। अब इसमें भी कॉमन एलिमेंट्स को लिखेंगे तो यहाँ ए है, यहाँ भी ए है, यहाँ ई है, ई नहीं है, ई नहीं है हमारे पास, और क्या है तो केवल बस ए ही है और कुछ नहीं है, यानी कि ए इंटरसेक्शन बी जो होगा यहाँ पे हमारा, ए इंटरसेक्शन बी जो होगा उसमें क्या आएँगे, तो उसमें आपके, ठीक है, उसमें आपके जो है केवल ए आएगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स, इस तरह से। अब इसके बाद यहाँ पे बोला गया कि मल्टीपल ऑफ क्या चीज थ्री, तो मल्टीपल ऑफ थ्री, ठीक है, तो इसमें देखो क्वेश्चन में क्या गिवन था ना कि find the intersection of each pair of sets in the question number one. तो क्वेश्चन नंबर वन का पहले यूनियन निकलवाया था, अभी क्या कर रहा है, इंटरसेक्शन निकलवा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर वन में जितने थे सबके उसी के निकालने हैं हमें, ठीक है ना, ये चीज ध्यान में रखिएगा। तो इस क्वेश्चन को आपको मैंने क्वेश्चन वन में हिंदी में लिख रखा है, ठीक है ना। तो यानी क्या है कि यहाँ पे natural number, x is a natural number and multiple of three है, तो इसका मतलब क्या होगा, three four, sorry multiple of three होगा ना, नेचुरल नंबर और मल्टीपल ऑफ थ्री है, इसका मतलब क्या आएगा, इरेजर।
तो यहाँ पे क्या आएगा? थ्री के बाद हमारे पास सिक्स, नाइन और फिर ट्वेल्व, इस तरह से हमारा चलता जाएगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स, इस तरह से होगा। यहाँ क्या आएगा? X is a natural number less than six, यानी क्या आएगा? One two three four five, यही आएगा केवल। अब अगर हम इनका इंटरसेक्शन निकालना चाहते हैं ए इंटरसेक्शन बी, तो आप देख सकते हैं इसमें कॉमन क्या है, तो कॉमन तो भाई मेरे केवल थ्री ही है, तो इसका मतलब क्या आएगा? केवल थ्री आएगा, ठीक है, यानी कि ए इंटरसेक्शन बी क्या आएगा, जबकि वहाँ पे उल्टा था, मतलब बहुत सारे एलिमेंट्स आ गए थे, इनफाइनाइट एलिमेंट्स आ गए थे, यहाँ पे केवल एक ही चीज कॉमन है, ठीक है ना, इस तरह से। चलो आगे बात करते हैं। अभी बोला गया यहाँ पे कि x is a natural number, और देखो तो यानी कि अगर मैं देखूँ यहाँ पे, देख क्या है, नेचुरल नंबर है, और x is a natural number and x की जो वैल्यू है क्या है, ग्रेटर देन वन है और लेस देन और इक्वल टू सिक्स है, यानी क्या आएगा two four five, sorry two three भी आएगा ना यहाँ पे, टू थ्री भी आएगा, इरेजर, हाँ, तो टू थ्री फोर फाइव और सिक्स भी आएगा, क्योंकि इक्वल टू लिखा हुआ है ना, इसलिए सिक्स भी इसमें इंक्लूड होगा। अब यहाँ पे क्या आएगा, तो six seven eight, six seven eight और नाइन और बस नाइन, यानी कि सिक्स नहीं आएगा इसमें, इसमें भी इक्वल का साइन नहीं लगा ना स्टूडेंट्स, अगर यहाँ पे इक्वल का साइन लगा होता तो सिक्स भी आता, लेकिन नहीं लगा है इसलिए हम सिक्स और टेन को नहीं लेंगे, ठीक है ना। अब ए इंटरसेक्शन क्या निकालना है हमें, बी निकालना है, तो देख सकता हूँ यहाँ पे केवल कुछ भी कॉमन नहीं है दोनों में, कुछ भी कॉमन नहीं है, यानी कि क्या आएगा फाइव, ठीक है, नल सेट, ठीक है ना, कुछ भी कॉमन नहीं है। आगे यहाँ पे कुछ भी जब कॉमन है ही नहीं है दोनों में भाई, ये एम्प्टी सेट है ही है, तो यानी क्या आएगा, तो ए इंटरसेक्शन, ये तो मैंने प्रॉपर्टीज में भी लिखा रखी है कि अगर ए इंटरसेक्शन बी और अगर ये बी क्या है, अगर हमारा एम्प्टी सेट है तो यहाँ पे क्या आएगा, फाइव ही आएगा, कुछ नहीं आएगा और, ठीक है ना, इंटरसेक्शन में कुछ नहीं आएगा आगे, ठीक है। तो कुछ प्रॉब्लम्स, थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स, थोड़ा सा टाइम का प्रॉब्लम है आज, ठीक है, तो इसके वजह से बाकी के जो क्वेश्चंस है ना उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।